गोलू के पापा, अरे ओ गोलू के पापा,
क्या हुआ भाई?
अब डिनर का टाइम हो गया है तो आप डिनर कर लीजिए।
जब तक मैं मुंह हाथ धोता हूँ तब तक आप परोसिए।
लेकिन मुंह हाथ धोने से पहले क्या आप मेरी मदद कर देंगे?
जी बताइए, क्या मदद करनी है?
आप एक सेंटेंस की english बता दीजिए।
कौन से सेंटेंस की english?
जब तक मैं मुंह हाथ धोता हूँ तब तक आप परोसिए।
इसकी english तो बहुत आसान है। इस टाइप के सेंटेंस को बताने के लिए सबसे पहले आप वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखिए, फिर वाइल या फिर अंटिल का भी यूज़ कर सकते हैं, और फिर आपको सारी बात आपको प्रेजेंट सिंपल में लिखनी है। कई कई बार आपको ऐसा भी लग सकता है कि यहाँ पे प्रेजेंट कंटिन्यूस का यूज़ होना चाहिए, लेकिन नहीं, आपका जो है यहाँ पर प्रेजेंट सिंपल ही इस्तेमाल होगा। तो जैसे हमारा सेंटेंस है, जब तक मैं मुंह धोता हूँ तब तक आप परोसिए, तो इसकी english होगी serve food while I wash up.
क्या इससे हम और भी सेंटेंस बना सकते हैं?
जी बिल्कुल, जब तक मैं नहाता हूँ तब तक तुम खाना खा लो। Have food while I take bath. कुछ और सेंटेंस बताऊं?
बताइए, लेकिन इनकी english मैं करूंगी।
जब तक मैं बोल रहा हूं तब तक तुम चुप रहो।
Keep quiet while I talk.
जब तक मैं पढ़ रहा हूं तब तक परेशान मत करो।
Don't disturb me while I study.
जब तक वह सो रहा है गाना मत गाओ।
Don't sing a song while he sleeps.
जब तक वह बोल रहा है तब तक सुनो।
Listen while he speaks.
जब तक मम्मी खाना बना रही हैं तब तक इंतजार करो।
Wait while mother cooks food.
जब तक मैं पूजा करता हूं तब तक तुम खाना बना लो। Cook food while I worship God. अरे वाह गोलू की मम्मी, आपने तो कमाल कर दिया। तो फिर आप एक होमवर्क क्वेश्चन भी दे दीजिए।
तो दोस्तों, आज का हमारा होमवर्क क्वेश्चन है, जब तक मैं वीडियो देखता हूँ तब तक आप चैनल सब्सक्राइब कर लो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।